आज हम आपको एक ऐसे पुलिस ऑफिसर से रूबरू करवाने जा रहे हैं जो है तो आईजी, लेकिन अब ये धर्मालु बन गए हैं और भगवत गीता का ज्ञान सभी को बांटना चाहते हैं। हम बात कर रहे हैं आईजी राजा बाबू सिंह की, जिनका कहना है कि उन्हें पुलिस की नौकरी में 25 साल हो गए हैं और इस दौरान उन्होंने कई असामान्य और पागल तरह के लोगों से सामना किया है और इससे उन्हें ये समझ में आया है कि इन लोगों में आईक्यू और ईक्यू के बीच बैलेंस नहीं है और यही अनबैलेंस उनके मिसबिहेवियर का कारण होता है। ऐसे लोगों को भगवत गीता के ज्ञान की जरूरत होती है। और आईजी का ये भी कहना है कि हमारे युवाओं की बात करें तो उनमें से कुछ बहुत ब्राइट फ्यूचर वाले होते हैं, लेकिन उनके पास अपने इमोशन को कंट्रोल करने की एनर्जी नहीं होती है। इसलिए हमारी पीढ़ी को भगवत गीता के ज्ञान की जरूरत है। इसलिए अब आईजी रामबाबू का कहना है कि वो गीता का ज्ञान लोगों में जगाने के लिए 1 अक्टूबर को Atal Bihari Vajpayee Indian Institute of Information Technology and Management में स्टूडेंट को 1008 गीता की पुस्तकें बांटेंगी। आईजी ने बताया कि देश की दो प्रॉब्लम है, एक असहिष्णुता और दूसरा जातिवाद। ये चीजें इतनी बढ़ गई हैं कि लोग एक दूसरे को सहन नहीं कर पा रहे हैं। इसलिए युवाओं को ये बताने की जरूरत है कि वो कंधे से कंधा मिलाकर चले, ना कि एक दूसरे के कंधे पर पैर रखकर आगे बढ़े। हम आपको बताते हैं कि आईजी इतने धर्मालु क्यों हो गए हैं, क्योंकि एक सख्त पुलिस अफसर की रुचि अध्यात्म में होना अपने आप में एक आश्चर्य कर देने वाला मामला है। आईजी ने बताया कि वो 6 साल तक दिल्ली में आईटीबीपी में रहे। इस दौरान वो कई बार वृंदावन गए और यही उनकी जिंदगी का जरूरी मोड़ रहा। यहाँ से उन्हें अध्यात्म से लगाव हो गया और वो ये कहते हैं कि आने वाली पीढ़ी को भी इससे जुड़ाव महसूस करना चाहिए, इसलिए उन्होंने किताबें बांटने का फैसला लिया है।
Subscribe our channel and press the bell icon for more updates.